रादे रादे कुझज बिहारी श्री हर्दास आज हम सभी स्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादसी जिसका नाम पुत्रदा एकादसी एवं पवित्रा एकादसी भी कहते हैं आज उसकी पावन कथा का स्रमण करेंगे लेकिन सबसे पहले तो हम अपना ध्यान बांके बिहार जी महाराज के श्री च्रणों में किंद्रित करते हैं आप सब भी अपनी पूरी भक्ती भाव से इस कता को स्रमन करें नमहा कुंज बिहारिन नमहा कुंज बिहारिने स्वामी श्री हर दासाए गुरुणाम गुरुवे नमा राधा मेरी स्वामिनी मेरा दे जुको दास जनम जनम मोहे दीजियो श्री व्रंदावन को बास व्रंदावन सो वन नहीं नंद गाव सो गाव बंसी बट सो बट नहीं कृष्ने नाम सो नाम कताओं का आनंद लेते हुए युदिष्टिर बोले हे बगवन ये रोचक और महापुन दाई कताएं सुनकर मेरे आनंद की सीमा नहीं है और मेरी उत्सुकता बढ़ती ही जा रही है हे मधुसूदन अब आप कृपा करके मुझे स्रावन मास के शुकल बख्ष की एकादसी की कता सुनाएं इस एकादसी का क्या नाम है इसमें किस देवता की पूजा की जाती है और इसके वरत की क्या विदी है इसका वरत करने से क्या फल मिलता है सो आप विस्तार पूर्वक क श्री किष्ण चंद्र बोले हे पांडमो स्रावन मास के शुक्ल पक्ष की एकादसी की कता के स्रमण मात्र से ही अनन्त यग का फल मिलता है हे युदिष्टिर द्वापर युग के प्रारंब में महिश्मती नाम की एक नगरी थी उस नगरी में महाजित नाम का एक राजा राज करता था वे पुत्र हीन था इसी लिए वे सदेव दुखी रहता था उसे वे राज सुक और वैवब सब कुछ बड़ा ही कष्ट दायक प्रतीत होता था क्योंकि पुत्र के बिना मनुश्य को इस लोक और परलोक दौनों में सुक नहीं मिलता है राजा ने पुत्र प्राप्ती के बहुत सारे यतन किये परंतु उसका हर प्रयत्न विफल रहा जैसे जैसे राजा महाजित व्रद्दा वस्ता की ओर बढ़ता जा रहाता वैसे वैसे उसकी चिंता भी बढ़ती जा रही थी एक दिन उसने अपनी सबा को संबोधित करते हुए कहा ना तो मैंने अपने जीवन में कोई पाप किया है और ना ही अन्याय पूर्वक प्रजा से धन एकत्र किया है ना ही कभी प्रजा को सताया है ना कभी किसी देवता अत्वा ब्रहमनों का अपमान किया है मैंने सदेव प्रजा को पुत्र की तरह पाला है कभी किसी से द्वेश नहीं किया और सब को एक समान माना है मेरे राज में कानून भी ऐसे नहीं है जो प्रजा में अनावश्यक भेपैदा करें इस प्रकार धर्म्युक्त राज करने पर भी मैं इस समय भारी दुख पा रहा हूँ इसका क्या कारणे मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा आप इस पर विचार करें कि इसका क्या कारणे और क्या इस जीवन में मैं इस दुख से मुक्त हो सकता हूँ राजा के इस दुख के समाधान के लिए मंत्री आदी वन को गई ताकि वहाँ जाकर किसी रिशी मुनी को राजा की व्यता बताकर कोई समाधान पा सकें वहाँ वन में जाकर उन्होंने स्रेश्ट रिशी मुनियों के दर्शन किये उस इस्थान पर वयोवरद और धर्म के ग्याता महरशी लोमस भी रहते थे वे सबी महरशी लोमस के पास गए उन सबने जाकर उन महरशी को यतायोग प्रणाम किया और उनके सम्मुक बैट गए उनके दर्शन से सब को बड़ी प्रसंदता हुई और वे सब उनसे निवेदन क का सवभाग प्राप्त हुआ इस पर लोमस रिशी बोले हे मंत्रीगण आप लोगों की नम्रता और सद विभार से मैं अत्यंत प्रसंद हूँ आप मुझे अपने आने का कारण बताएं मैं आपके कारे को अपनी शक्ती के अनुशार अवस ही करूंगा क्योंकि हमारा शरीर ह की परोपकार के लिए बनाएं लोमस रिशी के ऐसे अपनत्व भरे वचन सुनकर मंत्री बोले हे महरशी आप हमारी समस्त बातों को जानने में ब्रह्मा से भी अधिक समर्त हैं अत्य आप हमारे संधे को दूर कीजिए महिश्मती नामक नगरी के हमारे महराज महाजित भी धर्मात्मा प्रजा वत्सल हैं वह प्रजा का पुत्र की तरह धर्म अनुसार पालन करते हैं परंतु फिर भी पुत्र हीन है हे महरशी इससे वह अत्यंत दुखी रहते हैं हम लोग उनकी प्रजा हैं हम भी उनके दुख से दुखी हो रहे हैं क्योंकि प्रजा का ये कर् सब है कि राजा के सुख में सुख माने और दुख में दुख माने हमको उनके उत्रहीन होने का अभी तक कारण प्रतीत नहीं हुआ है इसलिए हम आपके पास आए हैं अब आपके दर्शन करके हमको पूर्ण विश्वास है कि हमारा कष्ट अवस्य ही दूर हो जाएगा क्योंक अब आप हमें यह बताने का कष्ट करें कि किस विदी से हमारे महराज पुत्रवान हो सकते हैं हे महरशी यह आपका हम पर वह हमारे राज्य की प्रजा पर बड़ा ही उपकार होगा ऐसी करुण प्राथना सुनकर लोमस रिशी नेत्र बंद करके राजा के पूर्व जन्मों के बारे में विचार करने लगे वह कुछ पलों बाद विचार करके बोले हेसरिष्ट पुर्शों यह राजा पिछले जन्म में अत्यंत उद्दंड था तथा बुरे कर्म किया करता था उस जन्म में वह एक गाउं से दूसरे गाउं में घूमा करता था एक बार जेश्ट मा के सुक्ल पक्ष की एकादसी के दिन की बात है वे दो दिन से भूका था दुपैर के समय एक जलाशे पर जल पीने गया उस इस्तान पर एक उसी समय ब्याई हुई गाए भी जल पी रही थी राजा ने उसको प्यासा ही भगा दिया और स्वेम जल पीने लगा हे भद्र जनों इ इसलिए राजा को यह दुख भोगने पड़ रहे हैं एकादसी के दिन भूका रहने का फल तो यह हुआ कि वे इस जनम में राजा है लेकिन प्यासी गाए को वहां से भगा देने के कारण वे पुत्र ही ने इस पर वे सभी सवासत विंती करने लगे हे महर्षी सास्त्रों मे ऐसा लिखा है कि पुन्न से पाप नश्टो जाते हैं अत्य करपा करके आप हमें कोई ऐसा उपाय बताएं जिससे हमारे महराज के पूर्व जनम के पाप नश्टो जाएं और उन्हें पुत्र रतन की प्राप्ती हो सभासतों के याचना भरे सब्दों को सुनकर लोमस रिशी बोले हे बद्र जनो यदि तुम सब स्रामण मास के शुकल पक्ष की पुत्रदा एकादसी का वरत और रात्री को जागरण करो और उस वरत का फल राजा को प्रदान कर दो तो तुमारे राजा के हैं पुत्र धन्यवाद दिया तता उनका आशिरवाद लेकर अपने राज में लोट आए तत्वस्चात उन्होंने लोमस रिशी की आज्या अनुसार पुत्रदा एकादसी को विधी पूर्वक वरत किया और द्वादसी को उसका फल राजा को दिया उस पुन्य के प्रवाव से रानी न नौ महीने के बाद ही उसके एक अत्यंत तेजस्वी पुत्र रत्न पैदा हुआ है योदिश्टिर इस लिए इस एकादसी का नाम पुत्रदा पड़ा पुत्र की इच्छा रखने वाले मनुस को चाहिए कि वे विधी पूर्वक स्रामण मास के शुकल पक्ष की एकादसी का व्रत करें इस व्रत के प्रभाव से इस लोक में सुख और परलोक में स्वर्ग मिलता है कथासार पाप करते समय मनुस यह नहीं सोचता कि वे क्या कर रहा है किन्तु सास्त्रों से विधित होता है कि व्यक्ति का छोटे से छोटा पाप भी उसे महान कश्ट भोगने को विवस कर देता है अत्य मनुस को पापों से डरना चाहिए क्योंकि पाप नामक यह राक्षस उसका जन्म जन्मांतर तक पीचा नहीं छोड़ता व्यक्ति को चाहिए कि सत्वरत का पालन करते हुए ईश्वर के ब्रती पूर्ण निष्ठा रखे और यह बात सदय व्याद रखे कि किस हमारे द्वारा कभी किसी का अहित ना हो सभी का हितो सभी हमारी तरफ से खुश रहें सुक रहें हमको ऐसे ही प्रत्न करने चाहिए क्योंकि अपराद केवल किसी को कष्ट पहुचाने से ही नहीं होता कई बार हम अपनी वानी के द्वारा भी दूसरों के दिल को दुखा दे है श्री वाके विहारी जी माराज की असी मनुकंपा हम सभी पर सदे बरस्ती रहे जै जै श्री रादे श्री कुंज बिहारी श्री अर्दास